मैं परिशान हो रही हूँ नीन खराब हो रही है मैंनी किसी को नीन नहीं आ रही तो अप्रे कमरे पे जाके सोई ना सोते हैं ना सोने देते हैं आधी रात को यहां क्यों बला है मुझे अगर मम्मी जा गई तो नीन नहीं आ रही है क्या दिमाग में इतना टेंशन हो तो नीन कहां से आने वाली है चलो आज यह तो डॉक्टर की डिगरिग आया वोगी या मेरा लिकेज ठीक होगा इतनी गर्मी में भी चदर ओड़के सोई है इस चादर मेरी है मेरी चादर मेरी मर्जी के बगैर कोई नहीं होड़ सकता यह तो हद हो गई मेरी बिल्ली मुझी को भ्याव अरे यह एसे क्यों कर रहे है यह इसे क्या हो गया कहीं इस पर काला साया तो नहीं चड़ गया क्या बे मैं तुझे ढूड़ने के लिए पूरा घर चान माना और तु यहाँ है मेरे दर्थ की कोई दवा नहीं अब तो तु डॉक्टर कम प्लंबर जाबा दिकता है मानिकराज चुप रहने मरवाईगा क्या चुप रहों अंदर जॉला मुखी फट रहा है एक महीने से ठीक से नहीं खा पाया हूं अरे जब पूराना माल निकले का तभी तो नहीं माल के एंट्री होगी ठीक कर दे पापी पेट का सवाल है अरे मानिकराज शांतो जाओ और मुझे सबसे पहले तुम्हें एक बात बताओ तुमने अपनी पूरी जी जान लगा दी थी उसके लिए मोट पर अच्छी तरह विराजमान होके मैंने उस मंत्र को हजार बर पड़ा उसके बाद गबडगबड करके अपना पेट हिलाया वहीं भी माटिरियल बाहर नहीं निकला अगर तुने बीमारी ठीक ने की तो देख मैं तेरा क्या हल बच्चा दिखता हो सुसुकरे शांतो कुछ नहीं वहां में करते कोशिश कर रहा है अन्नु अभी यहां से गई है उसे घूणने में मदद करो अजीबसी अख़तेगा रही थी कि अथा है कि तुम ने कोई आवास लिगत मैडम जंप एक ऊटो फिस के और मंज़ल मेडम यह क्या मज़ाइध तुम ही यहा कर रहे हो वह बैपना चमतकरी पढ़िने आया था बाबा जोलेगका तो चमत करी पैन भूशे गिफ्ट में दिया था ओ मेरी पेन आपके पास है थैंकि यू सर आज आसमान में चेट करके रहूंगा और उसके बाद मेरी फीज दिया देना चेट कर चेट कर चेट कर चेट कर चेट क्या हुआ अचारी यहां ऐसे अकेले क्यों खड़ी हो सुकिदू खड़ी चे आप मेरा जंडर भूल गई क्या हुआ मैडम आप स्टेच्चु बनके क्यों खड़ी हैं मुझे उपर गर्मी लग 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 लए थी इसलिए खुली आवा में आगए अच्छा तो हवा खाकर पेट भर रही है तो में जाए ने सोई जाओ मैडम या मुसीबत है धड़े-खड़े तबाशा क्या देख रह तुम्हारी मां तुम्हें ऐसे ही मंदिर में मननत पूरी कराने नहीं ले आई है वो चाहती है कि तुम्हें इस वामाहूस ओनर की बेटे से शादी कर लो बचने का कोई तो रास्ता होगा अनू अगर तुम अपनी मांसे माफी नहीं मांगोगी तो बात और बिगड़ती ही जाएगी कल सुभा सब से पहले तुम उनसे सोरी कहके उनसे माफी मांग ले ना अगर उन्हें लगए गा कि तुम्हें अपनी गल्ती का अहसास हो गया है तो वो तुमसे बात कर लेंगी फिर उन्हें हमारे बारे में बता कर मैं किसी भी तरह से कन्वेंस कर况 tillRight इस में मेरी क वही आपकी नईया पार लगा सकते हैं, जायों मात अलीड़ी मेरे प्लान के मुताबिक चलते ना बॉस तो लाठी भी नहीं टूटे किया और रहा है, है ना कुंड़ा क्या कह रहे थे चारी? कुछ नहीं मैडम, बस ऐसे ही बात कर रहे थे अनू बच्पन के बारे में कुछ बता रही थी, वही कह रहा था वो ओ, और क्या कहा था? बस अभी नहीं बता बेब, कुछ नहीं होगा, बताने जिना ठीक चे उसके पैदा होने से पहले आपने लड़की की मननत मांगी थी ना ओ, उसे अब तक ही बात याद है कैसे याद नहीं होगी मैम वो आज इस मंदिर में यही मननत मांगने आई है कि आप दोनों में जो जगड़ा है, वो यहीं खत्म हो जाए और आप दोनों फिर से एक दूसरे से पहले जैसी बाते करने लगे वो मुझसे माफी मांग सकती थी मैं माफी देने से मना थोड़ी कर देती आखिर मैं उसकी मां ही तो हूँ वो आपकी सारी बाते मानने को तयार है लेकिन वो चाहती है कि आप भी उसकी सारी बाते समझने की कोशिश करें येस मैं, वो उस लड़के से भी शादी करने के लिए तयार है जिसे आपने उनके लिए चुना है मैं, ऐसा कहते हैं कि एक मां से ज्यादा उसके बच्चों को और कोई प्यार नहीं करता और अगर ये बात सच है और आप अपनी बेटी से प्यार करती हैं तो जाकर उससे बात कर लिजिए, प्लीज मतलब, अगर आप चाहें तो उसे एक मेसेज बेज सकती है कि अनु, I want to talk to you, बस शायद वो मेसेज पढ़कर खुदी आपसे बात करने आजाए इससे आपका इगो भी हर्ट नहीं होगा मैम अनु आपके सामने ही है शायल जाजी उसकी शादी की खातिर एक मेसेज आपको उसे करना ही चाहिए मेरी बात मानिये कि अनु आपके सामने ही है जानते हो चैतानिया माने मुझसे बात की उन्होंने मुझे अभी अभी मेसेज किया वो मचसे बात करना चाहती है आपका टाइम आएगा ताइमिंग गलत हो गया अनु अनु यह मैं हूँ चैतानिया तुम्हारी मम्मी तो वहां खड़ी है शायद तुमने अपनी मम्मी समझकर मुझे ही गले लगा लिया लेकिन वो तो वहां पर है आप भी ना मैडम मा से बात होने की खुशी में इनका हगी पूरी तरह से भटक गया इनको तो अपने बेस्ट फ्रेंड में भी अपनी मा का रूप दिखने लगा इसे कहता है मा के लिए बेटी का सच्चा प्यार अनू टाइम वेस्ट मत करो जाकर उनसे बात कर लो वा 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 इसने यहां भी नाटक शुरू कर दिया इस हैपी सिचुईशन में विलेन की एंट्री कहां से हो गई अब खड़े-खड़े मूह देखेंगे या कुछ बखेंगे भी वह आर तू? इसकी बहन के साथ मेरे बेटे की पिछले मैंने सगाई होने वाली थी और मैं इसका अंकल बनने वाला था पर बने तो नहीं न, अब आप क्या चाहते हैं? ज्यादा कुछ नहीं बस शैलजा जी से बात करना चाहता हूँ मैं हूँ शैलजा, क्या बात है? यह लड़का और आपकी बेटी अनू, दोनों एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं यहां तक कि आपकी मर्जी के बिना इन दोनों ने सगाई भी कर लिये दोनों ने 25 तारिक को शादी करने का फैसला लिया है और इसके पापा ने यह सब कुछ अनौन्स भी कर दिया है हे, तू जानता है मुझसे जूट बोलने का अंजाम क्या है? मैं जानता था, आप मेरी बातों का यकीन नहीं करेंगे, इसलिए सबू साथ में लाया हूँ यह देखिए, गौर फर्माईए अच्छी तरह से बड़ी अजीब बात है यहां, जितने भी लोग खड़े हैं सब सचाई जानते हैं बस आप ही नहीं जानती, तुम लोग चुप क्यों हो, बोलो ना भाई हाँ मा, मुझे इस बारे में पता था, लेकिन अनू ने खुदकुशी की धंकी दी थी, इसलिए मैंने आपको माम, प्लीज मेरी बात सुनिये, लेट मी एक्स्प्लीन माम, माम प्लीज माम, मेरी बात तो सुनिये, माम, माम मेरी बेटी बराबर की जिम्मिदा है, इसलिए छोड़ रही हूँ वरना मैं यही तुझे जिल्दा गार देती, मैं बरदाश्ट नहीं करूँगे, तुझे आदे गंटे का वक्त देती हूँ अगर आज के बाद तु यहां कहीं भी दिखा, तो सच में तुझे गार दूँगी छे, तुम बाप के नाम पे कलग हो अब चलते हैं अब चलते हैं अब चलते हैं अब चलते हैं शैलजा जी मेरी बात सुनो मुझे कुछ नहीं सुनना अगर इसे अपनी मा की ही इज़त नहीं है ना ही परिवार की मान सम्मान की इज़त है इसे नफरत है मुझसे यह मुझसे दूर रहना चाहती है तो इसे डाट कर कोई फाइदा नहीं मुझे लगा मेरी बेटी में बहुत गमंड है पर वो तो जूट बोलना भी सी गई इसने बिना पूछे अपनी सगाई कर ली क्योंकि इसकी नजर में अपनी मा की कोई कीमत ही नहीं पास साल पहली भी इसने मुझे बेज़त किया इसी लिए मैंने इससे बात करनी बंद कर दी थी इसकी शादी के लिए मैंने एक से एक लाइक लड़के दूड़े डॉक्टर ढूंडा, वकील ढूंडा इसने सब को रिजेक कर दिया और इस लड़की के लिए तुने मुझे दोका दिया हाँ शहलजा रेड़ी का नाम सुनते ही दुश्मनों की रूख आप जाती है लेकिन आज मेरी अपनी ही बेटी ने मेरा अस्तित में बिठा दिया शहलजा जी मैंने कभी आपके खिलाफ कुछ नहीं कहा मेरी बात मानिये ये आपकी बेटी है आपको कभी धोखा नहीं देगी क्योंकि ये आपसे प्यार करती है ठीक वैसे ही जैसे आप इससे प्यार करती है अगर ये मुझसे प्यार करती है तो इससे कहो कि मेरी हर कही हुई बात को मान ले बिना किसी घमंड और जिद के इसने कहा कि मुझे आर्ट पढ़ना है और हमने इसे पढ़ने दिया अब इससे कहो कि चुपचाप मेरा कहना माने जिससे मैंने चुना है उससे शादी करे पर उसकी मर्जी के बिना ये नहीं कहनो, जबाद लड़ाते हो झाल